Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात जो करेंगे वो करेंगे हरियाणा के, हरियाणा स्टेट के ऊपर। जैसा कि हम सबको पता है भाई हरियाणा में क्या चल रहा है। बेरोज़गारी के रेट के हिसाब से बात करें तो ओवरऑल इंडिया में हरियाणा टॉप पे है। और आप अगर आपने करंट अफेयर पढ़ते हो या वैसे भी अगर आप पढ़ ही रहे हो तो आपको पता होगा सर्वे के अकॉर्डिंग हरियाणा टॉप पे ही आया। पाँच साल में प्रदेश में कम हो गए हैं तिरपन हज़ार नियमित, मतलब रेगुलर एम्प्लॉय कम हो गए हैं। 2016 में 3.3 लाख नियमित कर्मचारी थे जो अब हो गए हैं दो पॉइंट पिचासी लाख। और 2019 से अब तक तीन साल होने को हैं, सिर्फ दो सौ पिचहत्तर अफसर की भर्ती कराई गई, तिरतालीस भर्तियों में गड़बड़ी की शिकायत और पाँच हो गई हैं रद्द। और ये कह रहे हैं कि प्लानिंग में है नौकरियों के लिए नई भर्ती। अच्छा, साल दर साल हो रही है कम, नौकरी कितनी है, नई भर्ती कितनी निकाली है। मतलब अगर 2019 में नौकरी की बात करें तो पैंतीस हज़ार दो सौ छिहत्तर थी, जबकि इन्होंने भर्तियां निकाली तेईस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे। 2020 में आठ हज़ार छः सौ तिरानवे थी, इन्होंने दो हज़ार एक सौ इकतीस निकाली। 2021 में एक हज़ार आठ सौ सोलह थी तो पाँच सौ पिचासी ही निकाली। नौकरी और नई भर्ती निकाली, ये आप सर्वे देख सकते हैं। कोर्ट में लगातार होती रहती हैं चैलेंज। कमीशन बार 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 एक ही पोस्ट को री एडवर्टीज री एडवर्टीज करता रहता है। जैसा कि आप देख सकते हैं सीड कॉरपोरेशन में 2013 में सत्ताईस पदों पर निकली थी भर्तियां, सरकार बदली। 2016 में फिर से विज्ञापन जारी किया, 2019 में फिर नए सिरे से भर्ती की। सिंचाई विभाग में क्लर्क के उनचास और जेलदार के 23 पद पर 2015 में भर्ती निकली, चार साल बाद कुछ नहीं हुआ, 2019 में फिर से री एडवर्टीज कर दी। कोर्ट में लगातार चैलेंज होती है, ये तो आपको पता है। मेरिट लिस्ट में कट ऑफ और आंसर की के गलत सवालों पर ऑब्जेक्शन होता है और कोर्ट में चुनौती दी जाती है और अलग अलग शिफ्ट पर भी सवाल उठते हैं। कहने का मतलब ये है कि भाई अलग अलग शिफ्ट में पेपर लेते हैं। एसआई के पेपर में देखो ना क्या किया है, नॉर्मलाइजेशन किया ही नहीं है इन्होंने, नॉर्मलाइजेशन क्या बात है। और वैसे बोल रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन करेंगे हम, नॉर्मलाइजेशन नहीं किया, आंसर की में ऑब्जेक्शन लगाए बच्चों ने तो वो भी नहीं माने, और हमें क्या पता भाई माने हैं या नहीं माने हैं। अब जिन जिन बच्चों के सेवेंटी मार्क्स बन रहे थे उनके तो सिक्सटी बन गए ना, सात से आठ क्वेश्चन तो गलत थे, सात से आठ क्वेश्चन आंसर की में गलत ही दे रखे थे। और देखो और क्या बोला है, ये देख लो, पक्की भर्ती कम कर रहे हैं, एक लाख कच्चे कर्मचारी भरोसे काम हर माह दो सौ करोड़ बचाए। अब आप देखो चालीस हजार वेतन वाले पक्के कर्मचारियों की जगह बीस हजार वेतन वालों से काम चला रहे हैं, भाई अच्छी बात है। अब ये देख लीजिए यहाँ पे ये क्या आंकड़े हैं, बिजली विभाग में, रोडवेज में, हेल्थ में, एजुकेशन में, पुलिस में। कह रहे हैं हमारे पास सीटी नियम कहाँ से ले, सरकार जितनी भर्ती कर रही है उससे अधिक तो रिटायर कर रही है। उन्नीस सौ इक्यानवे में चार लाख कर्मचारी थे, जो अब दो पॉइंट पचासी रह गए, जिनकी भर्तियाँ हो रही है उससे अधिक हर साल रिटायर हो रहे हैं। ठीक है, क्लास वन और टू के लिए ढाई सौ से हज़ार रुपये फीस कर ली है। सीईटी के कारण ग्रुप सी और डी की फीस बढ़ा दी है। पच्चीस से तीस हज़ार तक एक युवा को करना पड़ता है खर्च और मंजूरी के इंतज़ार में बाईस हज़ार भर्ती। ये भरे तो हर माह छियासठ करोड़ वेतन जाएगा। ये हर साल मतलब भर्ती ले वो एडवर्टीजमेंट निकाल देते हैं, बच्चे फॉर्म भरते हैं, जो फॉर्म का पैसा जाता है वो गवर्नमेंट के पास ही तो जाता है। तो फॉर्म के पैसे तो ले रहे हैं लेकिन भर्तियाँ ये पूरी कर नहीं रहे हैं। यहाँ पे देख लो क्या लिखा है, नौकरी की तलाश बेरोजगार युवाओं की जेब पर भी भारी पड़ रही है। पिछले सात साल के आंकड़े देखें तो प्रदेश में दस ओ सॉरी एक पॉइंट सात लाख पदों के लिए भर्तियाँ निकली और इनके लिए पैंसठ लाख युवाओं ने एचएसएससी और एचपीएससी के पास दो पॉइंट दो करोड़ आवेदन भेजे। किसी ने एक तो किसी ने दस ग्यारह भर्तियों के लिए भी भेजे और आकलन करें तो इन आवेदनों से सरकारी खजाने को 220 करोड़ रुपए से ज़्यादा रकम जमा हो गई है और ये पैसा कहाँ जाता है? सरकारी खजाने में जाता है। दूसरी तरफ पक्के कर्मचारियों की जगह कई विभागों में कच्चे कर्मचारी हैं। अब करते क्या है कि अगर रेगुलर बेसिस पे लगाएंगे तो उनको जैसे गवर्नमेंट नॉर्म के हिसाब से सैलरी देनी पड़ेगी। इससे अच्छा ये क्या कर रहे हैं कि डीसी रेट पे, अडोक बेसिस पे, कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे ये भर्तियाँ कर रहे हैं। आप देख सकते हैं और आप ऑलरेडी इस चीज़ से अग्री करते होंगे, मैं तो करती हूँ भाई। और क्योंकि हर बार री एडवर्टीज री एडवर्टीज भर्तियाँ 400 भर्तियाँ ले रखी हैं, छः साल तक उन्हीं को री एडवर्टीज़ कर रहे हैं। हर साल कितने बच्चे बढ़ रहे हैं, रिक्रूटमेंट कितना, कंपटीशन कितना बढ़ रहा है। अब बच्चे भरेंगे तो पैसा जाएगा सरकारी खजाने में और इनको कुछ लेना देना पड़ा नहीं है, इनको अपने से मतलब है बस, भर्ती पूरी हो या ना हो इनको फॉर्म निकालने हैं। और कई जगह तो मतलब अगर हज़ार एम्प्लॉय की ज़रूरत है तो 200 ही भर्तियाँ ले रहे हैं, क्या चल ही क्या रहा है। तो ये कुछ था, आप आपने अगर न्यूज़पेपर पढ़ा होगा तो आपको पता भी होगा इस चीज़ का। सो गाइज़ आप अग्री करेंगे इस चीज़ से ऑब्वियसली अगर आप हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हो तो। सो ये वीडियो थी हरियाणा के रोज़गार के ऊपर और आपको हालत पता ही है कि यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट रेट कितना रह गया है। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को। Thank you.